स्वागत है Sandhya's Kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं ड्राई फ्रूट्स के लड्डू। हमने 100 ग्राम बादाम ले लिया है, 100 ग्राम काजू ले लिया है, 50 ग्राम मगज़ ले लिया है, एक कटोरी मखाने ले लिया है, 200 ग्राम गुड़ ले लिया है। अभी हम गैस जला दे रही हूँ, उसमें ये एक चम्मच घी डाल दे रही हूँ। घी अच्छे से हमारा गर्म हो जाए, फिर उसमें हम गोंद हमने 100 ग्राम ले लिया है। गोंद को हम धीमे आंच अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तेज़ आंच रहेगा ना तो जलने का डर रहता है और अच्छे से पकता भी नहीं। ऊपर ऊपर का पक जाएगा लेकिन नीचे का पकेगा नहीं। हमें धीमे आंच देखिए कितना अच्छा फूल गया है और कितना अच्छा पक गया है। अभी हमारा गोंद हो गया है। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम उसी कढ़ाई में थोड़ा सा और घी डालेंगे। फिर उसमें अभी हम मखाने डाल देंगे। हमारा गैस स्लो ही है, नहीं तो जलने का डर रहता है। अभी हम 2-3 मिनट इसको भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, जैसे कि अच्छे से पक जाए। देखिए कितना अच्छा फूल गया है हमारा अभी मखाने। अभी हम इसको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम इसी में, इसी कढ़ाई में काजू बादाम को भी रोस्ट कर लेंगे। घी ज़्यादा नहीं डालना, घी जितना है उतने में ही करना, ज़्यादा नहीं करना है। स्लो आंच हमने काजू बादाम को रोस्ट कर लिया है। हम भी इसमें इसी प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम इसमें ही मगज़ हल्का फ्राई कर लूँगी। देखिए हमारा मगज़ हो गया है। 2 से 3 मिनट हमें करना है, ज़्यादा नहीं करना है।
देखिए, परफेक्ट हमारा रोस्ट हो गया है मगज़। अभी हम उसी कढ़ाई में दो चम्मच घी और डाल रही हूँ। उसमें ही हम एक चम्मच बेसन डाल दे रही हूँ। बेसन को भी मैं अच्छे से भून लूँगी स्लो गैस पे। अभी हम उसमें एक कप आटा डाल दे रही हूँ। ये भी अच्छे से हम भून भून लेंगे। धीमे आँच ही भूनना है, नहीं तो जलने का डर रहता है। इसको भी अभी चार पाँच मिनट लगेगा अच्छे से भूनने में। स्लो गैस में भूनना है। हम स्लो गैस ही भूज रही हूँ। अगर घी कम लगे तो आप लोग डाल सकते हैं, हमारा परफेक्ट है। देखिए, अभी हम जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह सब ड्राई रोस्ट किए थे ना, अभी सब हम पीस लेंगे। देखिए, हमारा आटा अभी हो रहा है। अभी हम नारियल घिस लिए हैं। देखिए, परफेक्ट हमारा भून के हो गया है आटा। छः से सात मिनट लगता है आटा भूजने में, स्लो आंच। अभी हम इसमें इलायची कूट के डाल दे रही हूँ। इलायची का तो बहुत अच्छा खुशबू आता है और टेस्ट भी आता है। अभी हम उसमें ही किशमिश डाल दे रहे हैं। ये हमारा पचास ग्राम किशमिश है। और नारियल अभी जो मैं घिस के रखी थी, अभी थोड़ा सा हम नारियल डाल दे रहे हैं। ये सब डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जैसे कि थोड़ा सा मुनक्का भी हो जाए और नारियल भी। नारियल का भी कच्चापन थोड़ा चला जाता है। अभी हमारा भून के हो गया है, मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। अभी हम उसी कढ़ाई में एक चम्मच पानी डाल दूँगी। उसमें ही हम, ये हमारा 200 ग्राम गुड़ है। गुड़ को भी हम धीमे आंच अच्छे से पिघला लूँगी। हमें कोई चाशनी नहीं बनाना है, तार नहीं बनाना है, सिर्फ पिघलाना है और स्लो गैस में ही पिघलाना है। देखिए अभी हमारा पिघल रहा है अच्छे से।
देखिए, परफेक्ट अब हमारा पिघल के हो गया है। मैंने गैस को बंद कर दिया है। देखिए, एकदम परफेक्ट है हमारा चाशनी। गुड़ पिघल गया हमारा। अभी हमें जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह पीस के रखे थे, एक बड़ा सा हम परात ले रहे हैं, उसमें ही सब रख लूँगी। ये हमने गोंद को भी पीस लिया था। ये अभी जो हम आटा भून के रखे थे ना, वो भी हम मिक्स कर लेंगे उसमें ही। अभी हम जो गुड़ पक पिघलाए थे ना, अभी मैं वो भी पूरा डाल दूँगी। अच्छे से अभी हम मिक्स कर लेंगे गर्मा गर्म। देखिए, हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। इसको गर्मा गर्म ही बांधना है, नहीं तो ठंडा हो जाएगा तो बंधेगा नहीं। देखिए, इसी तरह से हम सब बना लेंगे। परफेक्ट हमारा लड्डू बन रहा है ड्राई फ्रूट्स का। और सर्दियों में तो आप लोग ज़रूर बना के खाइए, बहुत टेस्टी हेल्दी रहता है। अगर हमारा लड्डू पसंद आए ड्राई फ्रूट्स का तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। अब बेल आइकन बटन ज़रूर दबाना, जैसे कि हमारा वीडियो सबसे पहले आप लोग के पास पहुँचे। देखिए कितना नरम बना हुआ है, आप लोग को हम तोड़ के दिखा दे रहे हैं। देखिए नरम और टेस्टी भी बना हुआ है।
Tata bye bye.